दोस्तों, आज हम बात करेंगे pendimethalin 30% EC के बारे में, जिसमें हम आपको बताएंगे कि ये किन किन फसलों पर उपयोग किया जाता है, इसकी मात्रा के बारे में और क्या-क्या सावधानियां बरतनी चाहिए। और हम आपको ये बता दें कि यह एक ऐसी खरपतवार नाशक है जो कुछ ऐसे खरपतवार हैं जिनको ये उगने ही नहीं देगा, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। Pendimethalin 30% EC का उपयोग घास के उगने से पहले ही किया जाता है। यह ध्यान रखना है कि घास अंकुरित ना हुई हो। जैसे अगर कोई फसल की बुआई आपने आज कर दी तो इस दवा को 24 घंटे के अंदर इसका छिड़काव कर दें, लेकिन यह अवश्य ध्यान रखना है कि फसल का बीज मिट्टी के बाहर ना हो। ये जड़ पकड़े हुए खरपतवार को नियंत्रित नहीं करता है। यह बात याद रखनी है कि खरपतवार अंकुरित ना हुए हों, नहीं तो ये काम नहीं करेगा। और इसका छिड़काव हमें पीछे हटते हुए करना चाहिए, जिससे जो इसकी लेयर होती है, परत होती है, जो दवा होती है, इसकी परत ना टूटे। इसका छिड़काव करने पर एक परत बना लेती है, जिससे खरपतवार मतलब न उगे, इसीलिए इसको पीछे की तरफ हटते हुए आपको छिड़काव करना है। अगर हम मात्रा के बारे में बात करें, इसकी डोज क्या है, तो सामान्यतः इसको दस पंद्रह लीटर पंद्रह लीटर की टंकी में सौ एम एल मिलाकर प्रयोग करें। एक एकड़ में एक से डेढ़ लीटर प्रति एकड़ 200 से 250 लीटर पानी में मिलाकर प्रयोग कर सकते हैं। अब फसल जो जिसमें हम इसका छिड़काव कर सकते हैं, तो जैसे गेहूं है, धान है, सोयाबीन है, मूंगफली, कपास, मिर्ची, प्याज की फसलों पर अंकुर फूटने से पहले किया जाता है। धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक करें, शेयर करें।